आज हम जादूई खिलोनों के साथ एक से दस की किंती सीखेंगे एक टोपी एक एक टोपी दो गें एक दो दो गें तीन रसिंकार एक दो तीन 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 रसिंकार चार पतंग एक दो तीन चार चार पतंग पाच पुस्तक एक दो तीन चार पाच पाच पुस्तक अब लेते हैं दूसरा जादूई खिलोना छे छे पाच छे छे रोबोट साथ साथ बंदर आट सिक्के एक दो तीन चार पाच छे छे साथ आट आट सिक्के आट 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 मैंच आट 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 क क से कभूतर क क से कजाना ग ग से गमला ख ग से खड़ी अंग अंग से कोई भी शब्द नहीं बनता लेकिन इसे शब्द के ऊपर बिंदी जैसा जोडा जाता है इसे हम अनुस्वार कहते हैं इस बिंदी से शब्द की अवाज बदलती है उधारण के लिए श और अंग को जोडने से शंग बनता है जैसे शंख ब और अंग को जोडने से बंग बनता है जैसे बंगाल च च से चमाच च च से छतरी ज ज से जहाज ज च से चंडा इये इये से भी कोई भी शब्द नहीं बनता इसे हम आधा अनुस्वार कहते हैं इसे अक्षर के ऊपर चंद्रबिंदी जैसा जोड़ा जाता है इस चंद्रबिंदी से शब्द की अवाज बदलती है उधारण के लिए द और इये को जोड़ने से दा बनता है जैसे दात ग और इये को जोड़ने से गा बनता है जैसे गाओ त ट से टमाटर ठ ठ से थेला ड ठ से डबबा ठ ठ से धकन ठ ठ ठ से भी कोई भी शब्द नहीं बनता लेकिन ठ को शब्द के बीच में या आखिर में जोड़ा जाता है उधारण के लिए गुण बान त ठ से तरबूज ठ ठ ठ से धरमस द ठ से दवाई ठ ठ से धन न न से नार्यल ठ ठ ठ से पपी दा ठ ठ ठ से फल ठ ठ से फल ठ से बतक ठ ठ ठ ठ से भालू म म म म से मचली य य य र से यान र र र से रसी र र र र र से लकडी र र र र से वन र श र से शहनाई र र श से शटकोण स स स से सूरज ह ह ह से हाथी र र र र से त्रिशूल र र र र र र म.. र र झालादा